दोस्तों, दुनिया में मौजूद हर बच्चा unique है, लेकिन इस दुनिया में कुछ बच्चे इतने ज़्यादा unique होते हैं कि आप इन्हें देखकर हैरान रह जाओगे। तो आज इस वीडियो में हम आपको दुनिया के कुछ सबसे अनोखे बच्चों के बारे में बताने वाले हैं, जिनके बारे में जानकर आप हैरान रह जाओगे। वीर साबिया बोरुन गोंचारोवा। दस साल की यह रशियन लड़की देखने में बिल्कुल सामान्य लगती है और इसे अपनी उम्र के बच्चों की तरह ड्राइंग करना और कहानियां सुनना अच्छा लगता है। भले ही यह लड़की आपको सामान्य दिखाई देती है, लेकिन इस लड़की में एक चीज ऐसी है जो इसे दुनिया से अलग बनाती है। दरअसल इस बच्ची का दिल इसके पेट में धड़कता है, क्योंकि इस बच्ची को थोरैको एब्डोमिनल सिंड्रोम नाम की बीमारी है। यह बीमारी बहुत ही दुर्लभ है, जो दस लाख लोगों में किसी एक को होती है। जब वीर साबिया का जन्म हुआ तब डॉक्टर का कहना था कि इस बच्ची का जिंदा बचना नामुमकिन है, पर इसके बावजूद वीर साबिया आज भी जिंदा है। इस बच्ची को बहुत ही सावधान रहना पड़ता है और इसे ऐसे कपड़े पहनने पड़ते हैं कि इसके दिल को बिल्कुल भी नुकसान ना हो। वीर साबिया हमेशा के लिए जिंदा रह सकती है, लेकिन ऐसा ऑपरेशन से केवल तब मुमकिन हो पाएगा जब डॉक्टर उसके दिल को उसकी सही जगह पर पहुंचा देंगे। टेसा इवेंस। छह साल की नॉर्थर्न आयरलैंड में रहने वाली इस बच्ची को खेलना बहुत पसंद है और यह बच्ची आम लोगों से बहुत स्पेशल है, क्योंकि इस बच्ची को एक दुर्लभ कंडीशन है जिसे कॉन्जेनिटल एरहीनिया कहा जाता है। इस बीमारी की वजह से इस बच्ची की नाक नहीं है और टेसा के माता-पिता को इस बात का पता उनकी प्रेगनेंसी के दौरान अल्ट्रासाउंड से चला था और वह इस बारे में जानकर हैरान थे। नाक ना होने की वजह से टेसा कुछ भी सूंघ नहीं सकती, लेकिन यह छींक और खांस सकती है। इस कंडीशन के बावजूद आज यह बच्ची एक सामान्य जिंदगी जी रही है और डॉक्टर के मुताबिक टेसा को नोज इम्प्लांट कराने के लिए बहुत सी सर्जरी से गुजरना पड़ सकता है। ईसाहिया बर्ड। दोस्तों, कुछ लोगों के पास एक्सरसाइज ना करने के बहुत सारे बहाने होते हैं, जिनमें थकावट, मौसम का खराब होना, शरीर में दर्द होना और कल से करने जैसे बहुत सारे बहाने शामिल होते हैं। लेकिन ग्यारह साल का न्यूयॉर्क में रहने वाला ईसाहिया बर्ड कभी अपनी ट्रेनिंग नहीं छोड़ता। ईसाहिया का जन्म बिना टांगों के हुआ था, लेकिन इन मुश्किल हालातों के बावजूद यह स्पोर्ट खेलता है। ईसाहिया सर्फिंग, स्विमिंग, स्केटबोर्ड और फुटबॉल के अलावा रेसलिंग भी करता है। ईसाहिया को इन सभी कामों को करने के लिए उसकी माँ और दोस्त मदद करते हैं, जबकि रेसलिंग सीखने के लिए ईसाहिया के ट्रेनर मिगुएल रॉड्रिग्वेज उनकी मदद करते हैं, जिन्होंने ईसाहिया को किंडरगार्टन की उम्र से रेसलिंग सिखाना शुरू कर दिया था। इसीलिए ईसाहिया आज बहुत सारे लोगों के इंस्पिरेशन बन चुका है और इसाहिया को देखकर लोगों को जिंदगी में आगे बढ़ने की हिम्मत मिलती है। ललित पाटीदार।
खेलने भी नहीं जाता हूँ बाहर, कोई खेलता भी नहीं है मेरे साथ। बंदर बंदर बोल के चिढ़ाते भी।
अपने देश भारत में रहने वाले इस लड़के को कॉन्जेनिटल हाइपोट्रिकोसिस नामक बीमारी है, जो बहुत ही दुर्लभ है, जिसे वेयरवुल्फ सिंड्रोम भी कहा जाता है, क्योंकि इस बीमारी में एक इंसान का पूरा शरीर बालों से घिर जाता है। इस बीमारी के लिए ललित के परिवार ने बहुत सी कोशिशें की, लेकिन वह नाकामयाब रहे, क्योंकि इस बीमारी का कोई इलाज नहीं है। इसीलिए लोग ललित को बंदर के नाम से चिढ़ाते हैं और उस पर पत्थर भी फेंकते हैं। लेकिन ललित का परिवार हमेशा उसकी मदद करता है और उसे जिंदगी में आगे बढ़ने के लिए प्रेरित करता है। टियो सैत्रियो। दोस्तों, चौदह साल का टियो सैत्रियो इंडोनेशिया में रहता है, जिसका जन्म बिना हाथों और पैरों के हुआ था। इसके बावजूद यह गेम खेलता है और अपने चेहरे के इस्तेमाल से रिमोट को कंट्रोल करता है। हर दिन टियो स्कूल जाता है और उसके माता-पिता बाइक पर उसे छोड़ने जाते हैं और टियो स्कूल में लिखने के लिए पेन को अपने मुंह में दबाता और लिखता है। टियो को अपनी ज़िंदगी में छोटे-छोटे काम करने के लिए भी बहुत मेहनत करनी पड़ती है। इसके बावजूद वह आम लोगों की तरह अपने सभी काम को करता है। तो दोस्तों, आपके पास प्रकृति का सबसे अनमोल तोहफा आपका शरीर है, जिससे आप ज़िंदगी में कोई भी काम कर सकते हैं। इसीलिए आप जो भी करना चाहते हैं बस उसके लिए मेहनत करते रहिए और सफलता एक दिन आपके हाथों में जरूर होगी। दोस्तों, आपको यह वीडियो कैसी लगी कमेंट करें। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें और ऐसी ही वीडियोस पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें। तो हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और देखते रहिए amazing top five channel को।